Hello learners, welcome to my YouTube channel We Learning. This is Priya Barnwal and friends, आज हम अपने international business के सीरीज़ का पार्ट 11 करेंगे। कौन सा पार्ट है फ्रेंड्स? ये है अपना पार्ट 11। और अब हमें सिर्फ आई थिंक तीन या चार क्लासेस लगानी है, फिर अपनी international business की यूनिट कंप्लीट हो जाएगी। ओके, जैसे मैंने आपके प्रॉमिस किया था, हम international business की यूनिट कंप्लीट कर लेंगे। और पार्ट टेन तक मैंने काफ़ी कुछ कवर करवा दिया, आपने नहीं देखा तो आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देखो और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो सो दैट वो भी इन फ्री क्लासेस का बेनिफिट ले सके। और अब हमारा international business का यूनिट जब कंप्लीट हो जाएगा फिर हम एक न्यू यूनिट स्टार्ट करेंगे अपने NET JRF की। ओके, तो आज हम क्या करेंगे, today will discuss all about GATT and WTO। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं हमारे NET JRF के एग्जाम में, तो आप ये अच्छे से सुनना, ध्यान देना। ओके, चलो क्लास को कंटिन्यू करते हैं। तो GATT, GATT क्या है? तो GATT का फुल फॉर्म है आपका general agreement on tariff and trade, और ये है आपका GATT का लोगो। ओके, चलो अब GATT के बारे में पढ़ते हैं। तो GATT क्या है? GATT एक मल्टीलैटरल ट्रेड अग्रीमेंट है जो लाया गया था। क्यों लाया गया था? So that quotas and tariff duties में रिडक्शन लाई जा सके या उसको टोटली हटाया जा सके। ओके, और ये अग्रीमेंट किन के बीच हुआ था? ये अग्रीमेंट हुआ था आपका कुछ कॉन्ट्रैक्टिंग नेशंस के बीच। मतलब मैं क्या बोल रही हूँ, हुआ क्या था GATT में कुछ कंट्रीज थी जो कुछ कंट्रीज को ना नीड हो रहा था, उनको लग रहा था कि कोई ऐसा बॉडी होना चाहिए इंटरनेशनल लेवल पे जो हमारी हेल्प कर सके, सो दैट टैरिफ ड्यूटीज़ को कैसे डील करना है या फिर इंपोर्ट इंपोर्ट एक्सपोर्ट कैसे करना है, तो कोई ऐसी बॉडी होनी चाहिए जो हमें हेल्प कर सके इंटरनेशनल लेवल पे ट्रेड करने के लिए, है ना, सो दैट डेवलपिंग और डेवलप्ड कंट्रीज दोनों अच्छे से ग्रो कर सके, इसलिए लाया गया आपका GATT। ना GATT को हम और क्या बोलते हैं? तो इसको हम first world wide multilateral free trade agreement भी बोलते हैं। ये याद रखना है आपको, क्यों? क्योंकि ये फर्स्ट, ये फर्स्ट अग्रीमेंट था ऐसा मल्टीलैटरल, मतलब इंटरनेशनल लेवल पे ये फर्स्ट अग्रीमेंट था जो इंटरनेशनल ट्रेड में जो भी डिस्प्यूट सेटलमेंट हो या फिर इंपोर्ट एक्सपोर्ट की जो डीलिंग हो, उन सब पे वर्क करता था। ना GATT कब से कब तक काम किया? तो ये था रहा आपका 1948 से 1995 तक।
Okay, now it was signed on October 30 1947। कब साइन किया गया gatt का अग्रीमेंट? तो ये आपका, अ, 1947 अक्टूबर 30 को साइन किया गया। और देख रहे हो, मतलब अक्टूबर में साइन हुआ और बस 1948 जनवरी 1 को आपका इसका इम्प्लीमेंटेशन भी हो गया। बहुत फास्ट हुआ था इसका इम्प्लीमेंटेशन, सिर्फ 2 महीने के अंदर, है ना। और कितनी कंट्रीज ने साइन किया था इस अग्रीमेंट को? तो इस अग्रीमेंट में थी आपकी 23 कंट्रीज। अब क्यों लाया गया gatt? तो ये हमने पहले भी देखा, ये लाया गया आपका कोटाज, टैरिफ, सब्सिडीज, इन सब में रिडक्शन लाने के लिए या फिर हटाने के लिए, सो दैट आपका जो, अ, इंटरनेशनल ट्रेड है वो प्रॉपरली चल सके, डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज का जो के बीच का जो गैप है उसको ख़त्म की जा सके। ठीक है, चलो तो अब provisions, main provisions under GATT, क्या क्या प्रोविजंस थे gatt के अंदर? तीन मेन प्रोविजंस थे। फर्स्ट थे, फर्स्ट में इन्होंने कहा मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस के बारे में। ओके, अब मोस्ट फेवर्ड नेशन क्या है? मीन्स अगर आप एक कंट्री को जो बेनिफिट दे रहे हो ना, जितना उनको इंपोर्ट फ्री कर रहे हो, उनकी, अ, इंपोर्ट फ्री ड्यूटीज प्रोवाइड कर रहे हो जितना एक कंट्री को, उतना ही वैसे ही आपके सारे मेंबर कंट्रीज को भी आपको प्रोवाइड करने हैं। मतलब आप अगर नेपाल को 20% इंपोर्ट फ्री रखते हो ना, तो अदर जो मेंबर कंट्रीज हैं आपकी, आपको उनको भी 20% इंपोर्ट फ्री रखना होगा। All members must be treated equally when it comes to tariff. जब टैरिफ की बात होगी तो सारे कंट्रीज को, सारे मेंबर्स को एक जैसे ही डील करने की बात कही गई gatt के अंदर। नाउ सेकेंड प्रोविजन क्या था? तो सेकेंड प्रोविजन था GATT prohibited restrictions on the number of imports and exports. कौन सी कंट्री कितना इंपोर्ट कर रही है, कितना एक्सपोर्ट कर रही है, उस पर जो रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे उसको हटाने की बात कही गई आपकी सेकेंड प्रोविजन में। नाउ थर्ड प्रोविजन में क्या है? तो थर्ड प्रोविजन आया आपका 1965 में, और इसमें बोला गया था कि डेवलपिंग कंट्रीज को gatt से जोड़ो। ओके, मीन्स हो क्या रहा था, डेवलपिंग कंट्रीज बेचारे वो ग्रो ही नहीं कर पा रहे थे, ठीक है, बहुत लॉस में जा रहे थे। तो फिर इनके लिए बोला गया कि gatt से जोड़ो उन डेवलपिंग कंट्रीज को, और डेवलप्ड कंट्रीज को बोला गया कि आप लोग थोड़ी हेल्प करो डेवलपिंग कंट्रीज की, उनके ग्रोथ के लिए। क्यों है, कैसे हेल्प करेंगे ये? तो इनको बोला गया कि आप आपके कंट्री में जो सामान आ रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हो आप जो डेवलपिंग कंट्रीज से, उसमें थोड़ी छूट दो उनको। मतलब अब ये आपका यूएस है, डेवलप्ड कंट्री है यूएस, नेपाल डेवलपिंग है। तो यूएस को बोला गया कि जब आप नेपाल से कुछ इंपोर्ट करते हो ना तो नेपाल वालों को थोड़ा इंपोर्ट फ्री ड्यूटी रखो उनका, मतलब उनको रिस्ट्रिक्शंस को हटा दो, इंपोर्ट पे जो रिस्ट्रिक्शंस हैं उनके, जो आप टैक्सेस चार्ज कर रहे हो या तो कम कर दो या तो हटा दो। ये बोला गया gatt में थ्री थर्ड प्रोविजन के अंदर। Okay, I hope this is clear now. अच्छा, अभी हम हिस्ट्री करेंगे कि gatt क्यों आया, कैसे आया। तो देखो, gatt से पहले ना एक ब्रिटन वुड कॉन्फ्रेंस की गई थी, अ, आप ठीक है, एक कॉन्फ्रेंस रखी गई थी, ब्रिटन वुड कॉन्फ्रेंस बोलते हैं जिसको। तो उस कॉन्फ्रेंस में बोला गया कि मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशन एक सेटअप किया जाए, मीन्स एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन सेटअप किया जाए जो इंटरनेशनल ट्रेड को चला सके, उसको ऑपरेट कर सके, उसको रेगुलेट कर सके। और उसका नाम दिया गया ITO। ITO means international trade organisation. Okay, international trade organisation आपका आईटीओ का फुल फॉर्म है। तो इसको बनाने की बात कही गई और इसके लिए एक हवाना कॉन्फ्रेंस जो आपका 1948 में हुआ था, वहाँ पे एक ड्राफ्ट प्रिपेयर किया गया। आईटीओ के लिए एक ड्राफ्ट प्रिपेयर किया गया। क्या, कहाँ हुआ था वो? एक हवाना कॉन्फ्रेंस में हुआ था। और उसको हम क्या बोलते हैं, उस ड्राफ्ट को बोलते हैं हम Havana charter. Okay, now but हुआ क्या, इतना सब प्रिपेयर करने के बाद भी ना अमेरिका और कुछ कंट्रीज थी जो रिफ्यूज कर गई, वो रेडी नहीं हुई इस अग्रीमेंट के लिए, उन्होंने रेटिफाई कर, रेटिफाई नहीं किया इस अग्रीमेंट को, जिसके वजह से आईटीओ इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया। ओके, तो ये था। इस तरह से फिर आपका आईटीओ आकर भी मतलब इंट्रोड्यूस किया गया, बट ये बेचारा आ नहीं पाया, लाने की बात सोची गई बट अमेरिका और कुछ कंट्रीज ने सपोर्ट नहीं करा, जिसकी वजह से आपका आईटीओ नहीं आ पाया। नाउ अब क्या हुआ, GATT grew out of the Bretton Woods agreement. अब जो ये gatt है वो फिर कहाँ से आया आपका, तो ये आपका ब्रेटन वुड एग्रीमेंट से आया है। और जब gatt आया था ना, तभी आपका वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ भी आया था ग्लोबल ग्रोथ को बढ़ावा देने के लिए। ओके, ना a total of 23 countries signed the GATT deal on October 30, 1947. तो कितनी कंट्रीज ने साइन करा था? 23 कंट्रीज ने इस अग्रीमेंट को साइन करा था, gatt के अग्रीमेंट को। It was only supposed to be temporary until the ITO replaced it. अब बोला जा रहा था कि अब आईटीओ तो इस, इन कुछ लोगों ने साइन नहीं करा है, तो अब जब तक आईटीओ को नहीं अच्छे से इम्प्लीमेंट किया जा सके, कोई एक अच्छी सी बॉडी नहीं बन सके, जब तक नहीं बन रही कोई एक बॉडी, तब तक इंटरनेशनल ट्रेड को कैसे हम रेगुलेट करेंगे। तो एक टेम्पररी बॉडी लाने की बात कही गई जिसका नाम था gatt. तो gatt एक टेम्पररी बॉडी लाया गया था, है ना।
चलो अब देखते हैं हम मीटिंग्स क्या कौन कौन सी रही GATT में। तो the GATT held 8 rounds in total from 1947 to September 1986। तो 1947 से 1986 तक 8 राउंड हुए थे, 8 मीटिंग्स रखी गई थी GATT के अंदर, है ना। और सबके अलग-अलग अचीवमेंट, सब सारे राउंड में अलग-अलग अचीवमेंट टारगेट सेट किए गए थे। और जो फर्स्ट मीटिंग हुई थी ना आपकी GATT की, वो कहाँ हुई थी? वो हुई थी geneva स्विट्जरलैंड में, जिसमें 23 कंट्रीज थी। नाउ मेन गोल तो आपका GATT का यही था कि रिड्यूस करना है टैरिफ को। अभी पूरी क्लास में, अब तक की पूरी क्लास में हम यही पढ़ रहे हैं, है ना, कि टैरिफ को रिड्यूस करने की बात कह रहे थे GATT वाले। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट गोल्स देखेंगे। ये जो राउंड्स हुए थे ना, मीटिंग्स हुए थे, तो किस मीटिंग, कुछ इंपॉर्टेंट मीटिंग्स थी जिसमें कुछ नई चीज़ें आई। तो उसमें से एक है आपका केनेडी राउंड। केनेडी राउंड ने एंटी डंपिंग अग्रीमेंट को इंट्रोड्यूस किया था। ओके, एक एंटी डंपिंग अग्रीमेंट इंट्रोड्यूस किया गया था आपका किसमें, केनेडी राउंड में। अब एंटी डंपिंग एग्रीमेंट क्या है, मीन्स जो आप, मैंने बताया है, आप चाहो तो आप देख सकते हो पिछले वीडियोस में अपना है, तो वो डिस्कस नहीं करते, अभी हम आगे बढ़ते हैं। एंटी डंपिंग आप पहले वाले वीडियोस में भी देख सकते हो। तो एंटी डंपिंग अग्रीमेंट ऐड किया गया आपका केनेडी राउंड में। And the Tokyo round in the seventies improved other aspects of trade. और टोक्यो राउंड भी किया गया, लाया गया, एक ये भी इम्पॉर्टेंट राउंड था क्योंकि इसमें भी ट्रेड में कुछ इम्प्रूवमेंट की बात कही गई थी। और the most important Uruguay round, Uruguay round कितने साल चला था? वो आपका 1986 से 1994 तक चला था। ओके, तो ये जो उरुग्वे राउंड था ना, ये लास्ट राउंड, तो ये आपका, अ, यही रीज़न है, इसी राउंड में आपका उरुग्वे राउंड में ही WTO इंट्रोड्यूस हुआ था, WTO क्रिएट हुआ था इसी राउंड में। तो ये आपको याद रखना है, उरुग्वे राउंड में आपका WTO आया है। तो ये था अपना हिस्ट्री किसका, GATT का। नाउ प्रोज एंड कॉन्स क्या है, क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हुए GATT में। तो फर्स्ट तो है आपका ये जनरेट करता है 85 से 95, 90% ऑफ वर्ल्ड ट्रेड। ओके, क्योंकि ये फर्स्ट बॉडी था और ये फिर भी अच्छे से काम कर रहा था और इसने 85 टू 90% वर्ल्ड ट्रेड को बढ़ावा दिया, जनरेट किया। और इसमें मेंबरशिप कितने की थी, तो 100 कंट्रीज़ की मेंबरशिप हो गई थी। And it reduce tariffs और ईजियर ग्लोबल ट्रेड। ये टैरिफ को रिड्यूस करने की बात कह, कहता है GATT में, है ना।
ये टैरिफ को रिड्यूस करने की बात कह रहा था, इसमें टैरिफ रिड्यूस हुए थे और वर्ल्ड पीस, वर्ल्ड पीस को भी बढ़ावा दिया। किसने? GATT ने, है ना। तो GATT अच्छे से काम कर रहा था और इसके थ्रू ना आपका वर्ल्ड पीस भी, मतलब इंटरनेशनल लेवल पे जो आपका, अ, डिस्प्यूट सेटलमेंट का भी काम कर रहा था GATT, जिसकी वजह से जो लड़ाई झगड़े होते थे ना इंटरनेशनल ट्रेड में, तो वो ख़त्म हो रहे थे। तो ये एक अच्छा अचीवमेंट रहा आपका GATT का। अब कौन बुराई क्या है, तो अच्छी है, अच्छा कुछ हुआ तो बुरा भी हुआ, तभी अपना WTO उठ कर आया है ना। तो क्या बुरा हुआ कि इसमें ना कोई इन्फोर्समेंट पॉलिसी ही नहीं थी। मीन्स अगर कोई, कोई रूल्स ब्रेक करता है ना कोई मेंबर कंट्री, तो उसको उसके साथ कैसे डील करना है, कौन उसको, अ, रेगुलेट करेगा, वैसी कोई, वैसा कुछ इन्फोर्समेंट पॉलिसी ही नहीं बनाया था इन्होंने। और यही कोई इन्फोर्समेंट पॉलिसी नहीं थी, इसी वजह से फिर हमें WTO लेकर आना पड़ा। ओके, तो ये थे आपके प्रोज एंड कॉन्स। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो हमने हिस्ट्री देख लिया, देखिए अब एट्थ राउंड में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन आ गया था। अब हम करते हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन क्या है। तो ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो लाया गया आपका वर्ल्ड ट्रेड को सुपरवाइज और लिबरलाइज करने के लिए, लाइसेंस फ्री करने के लिए और सुपरवाइज करने के लिए लाया गया आपका WTO। तो यही सेम फीचर आपका GATT में भी था, GATT भी तो इसीलिए आया था ना, बट WTO थोड़ा ज़्यादा अच्छे से काम कर पा रहा था। अब क्या है वो हम आगे पढ़ेंगे। तो WTO is the successor to the GATT। देखो GATT का के सक्सेसर के रूप में WTO बाहर आया, GATT का ही तो सक्सेस, सक्सेसर के रूप में बाहर आया ना, क्योंकि GATT प्रॉपरली काम नहीं कर पा रहा था, तो फिर एट्थ राउंड में WTO को लाने को लाने की बात कही गई है ना। अब ये GATT के बारे में दे रखा है, ये तो आपका 1947 में क्रिएट हुआ था, ये एक एजेंसी था यूनाइटेड नेशंस का, जो कि आपको डब्ल्यू आई टी ओ जब नहीं बना तो हम GATT लेकर आए थे, यही बोला जा रहा है इसमें। अभी देखो एक सेकेंड, ये आपका मार्क, ये एक्चुअली ऑटो करेक्शन की वजह से हुआ है। देखो मार्केश एग्रीमेंट मैं यहाँ लिख दे रही हूँ आपको, ठीक है, मार्केश। देखो WTO was born with the Marrakesh Agreement in the Uruguay round of multilateral trade negotiation in 1994. 1994 में एक आपका मार्केश अग्रीमेंट हुआ था, कहाँ? उरुग्वे राउंड जो हुआ था ना अपना एट्थ राउंड, उसमें, तो उसमें आपका WTO आया है।
ये जो मार्केश अग्रीमेंट हुआ था और उरुग्वे राउंड में, उसमें आया है आपका WTO. तो आपको ये अग्रीमेंट भी याद रखना है। Now the WTO came into existence on 1 January 1995. 1995 में आपका WTO आया है। Now WTO में कितने मेंबर कंट्रीज हैं? तो अभी है आपके 164 मेंबर कंट्रीज WTO में एंड 23 ऑब्जर्वर गवर्नमेंट्स हैं। ओके, ये डेटा है जो आप नोट करते जाओ अपने कॉपी में, बेटर होगा। ओके, नाउ हेडक्वार्टर कहाँ है WTO का? तो हेडक्वार्टर है इसका geneva स्विट्जरलैंड में। एंड ऑफिशियल लैंग्वेजेस कौन से यूज होते हैं यहाँ आपका WTO में? तो वो इंग्लिश, फ्रेंच एंड स्पेनिश, ये हैं लैंग्वेजेस। नाउ ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, ऑपरेशन कैसा चला, किस तरह से WTO काम कर रहा था। तो एक तो है ये आपका लाया गया to set and enforce rules for international trade. International trade के लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस को सेटअप करने की बात कही गई, और to provide a forum for negotiating and monitoring further trade liberalisation. Monitor कौन, ये WTO लाया गया सो दैट ट्रेड लिब को लिबरलाइज कर रहे हैं तो उसको रेगुलेट कौन करेगा, तो ये एक रेगुलेटेड बॉडी के रूप में सामने आया। And to solve trade disputes, trade, trade disputes को सॉल्व करने के लिए WTO आया। And to increase the transparency of decision making processes. हमने देखा ना gatt में कोई इन्फोर्समेंट पॉलिसी अच्छी नहीं थी, तो WTO में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें बोला गया कि ट्रांसपेरेंसी लाई जाए डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में। ओके, मीन्स अच्छे से आपका डिसीजन मेकिंग प्रोसेस हो सके और डिसीजन मेकिंग बॉडीज भी बनाई गई इसके अंदर, वो हम आगे पढ़ेंगे। Now to cooperate with other major international economic institutions, दूसरे इंस्टीट्यूशंस के साथ कैसे वर्क करना है, है ना, ग्लोबल लेवल पे, उसके लिए भी लाया गया आपका WTO। And to help developing countries, developing countries को कैसे बेनिफिट प्रोवाइड करना है, कैसे उनको हेल्प करना है, इसके लिए भी आया है आपका WTO। Okay, now the core agreements of WTO, very important. Core agreements कौन से हैं WTO के? तो एक तो है आपका gatt, gatt agreement था इसके अंदर, और GATS, general agreement on trade and trade in services, services में कैसे ट्रेड कर सकते हैं, ये भी एक अग्रीमेंट आया। TRIPS, the agreement on trade related aspects of intellectual property rights, TRIPS भी आया। फिर डिस्प्यूट सेटलमेंट कैसे हो उसके लिए भी एग्रीमेंट की रखा गया। एंड ट्रेड पॉलिसी को रिव्यू करना है, ये जो ट्रेड पॉलिसीज बनाई गई हैं तो उसमें क्या चेंजेस लाया जा सकता है, किसकी कमी है, तो रिव्यू करने की ज़रूरत है, तो ये भी एक कोर अग्रीमेंट के रूप में आया। अब देखो ये गैट्स, ट्रिप्स, ये सारी चीज़ें हम आज की वीडियो में नहीं कवर करेंगे, आज हम पूरा WTO ही पढ़ने वाले हैं, लेकिन ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको करवाऊंगी।
ओके, नाउ प्रिंसिपल्स क्या हैं WTO agreements के? तो फर्स्ट प्रिंसिपल है आपका नॉन डिस्क्रिमिनेशन, मीन्स कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना है, है ना। अब इसमें दो चीज़ों को हमें देखना है, क्या है वो दो एस्पेक्ट्स। मोस्ट फेवर्ड नेशन हमने GATT में भी करा है ना, तो मोस्ट फेवर्ड नेशन को प्रेफरेंस देना है एंड नेशनल ट्रीटमेंट, इस दोनों के थ्रू हम नॉन डिस्क्रिमिनेशन को बढ़ावा दे सकते हैं। अब नॉन डिस्क्रिमिनेशन का मतलब ये कि कोई डिफरेंसेस नहीं रखने हैं। अब इसमें एमएफएन के अंदर क्या बोला गया मोस्ट फेवर्ड नेशन में, all WTO member countries should be treated equally, सारे WTO member countries को इक्वली ट्रीट करने की बात कही गई। और WTO इस चीज़ को कैसे डिफाइन करता है, ये बोलता है फेवर वन फेवर ऑल, मतलब आप एक को अगर फेवर करते हो ना तो आपको अपने सारे मेंबर कंट्रीज को फेवर करना होगा। एक को जैसा, एक के लिए जैसा ट्रेड पॉलिसी कर रहे हो वैसे ही दूसरों को भी डील करना होगा। ये बोला गया आपका मोस्ट फेवर्ड नेशन में। और दूसरा क्या है, दूसरा है आपका नेशनल ट्रीटमेंट। नेशनल ट्रीटमेंट देना है, मतलब जो आप इंपोर्ट कर रहे हो गुड्स बाहर से, ओके, लाइक जो फॉरेन गुड्स हैं वो और जो आपके डोमेस्टिक गुड्स हैं, आपके लोकल गुड्स हैं, उनको इक्वली ट्रीट करना है। ओके, उनमें डिफरेंसेस नहीं रखने। और free trade, all trade barriers should be lowered gradually through negotiations. जितने ट्रेड बैरियर्स हैं उनको कम से कम रखो, लेकिन एक लिमिट तक, ये भी बोला गया था। Now promoting fair competition, fair competition को प्रमोट करो। फेयर मतलब अच्छे लेवल पे ये जो आपका कंपटीशन हो रहा है वो कंपटीशन अच्छा हो, बहुत अच्छे से हो, लेकिन फेयर हो, चीटिंग नहीं होनी चाहिए। ओके, ये बोला गया। और encourage development and economic reforms, development and economic reforms को इंकरेज करो, so that developed and developing countries दोनों अच्छे से चले और डेवलपिंग कंट्रीज भी ग्रो कर सके। ओके, ना द डिसीजंस इन WTO, अब हम डिसीजन मेकिंग देखेंगे, WTO के अंदर डिसीजन मेकिंग कैसी होती है। तो the decisions in WTO are taken through consensus all among all member countries. WTO में जो डिसीजंस होते हैं ना उसमें सबका कंसेंसस होना ज़रूरी है, मीन्स सारे लोग, अ, अग्रीमेंट के लिए सबकी हाँ होनी ज़रूरी है। Now the top decision making body in is the ministerial conference. Top decision making body कौन सी है WTO की? तो वो है आपकी ministerial conference. And ministerial conferences usually take place every 2 years. हर 2 साल में आपका ये मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस होता है, याद रहेगा, 2 साल में आपका मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस होता है। और ये जो मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस है यही आपकी टॉप डिसीजन मेकिंग बॉडी है WTO की, है ना।
Now the ministerial conference also appoints the director general of WTO. WTO का जनरल डायरेक्टर जनरल भी कौन अपॉइंट करता है? तो वो आपका मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस ही करता है। और करंट डायरेक्टर जनरल कौन है हमारे WTO के? तो वो है आपके रॉबर्टो एज़ेवेडो। ओके, ये फॉरेन नेम है, प्रोनाउंसिएशन का देख लेना थोड़ा, रॉबर्टो एज़ेवेडो। ओके, तो ये है आपका, अ, WTO के current director general. Now day to day work is handled by three bodies. तो डे टू डे वर्क जो है ना WTO का, वो कौन हैंडल करता है? तो उसके लिए तीन बॉडीज हैं। एक है आपकी general council, second one is the dispute settlement body and the third one is trade policy review body. तो ये तीन आपकी डे टू डे वाली बॉडीज हैं जो day to day, uh, work handle करती हैं WTO की। ओके, चलो अब स्ट्रक्चर क्या है WTO का? तो फर्स्ट है आपका मिनिस्ट्रियल। तो देखो ये सिंपल चार्ट के थ्रू मैं बता रही हूँ, ये जो मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस होते हैं, है ना, तो ये आपका हेड बॉडी है। अब इसी के अंदर आपका तीन बॉडी आता है, dispute settlement body, general council and trade policy review body. और जनरल काउंसिल इसके अंदर फिर आपका ये चार बॉडीज आते हैं, service council, intellectual property council, goods council, ये सब आपका आता है, अ, जनरल काउंसिल के अंदर। ओके, नाउ देखो अब ट्रेड बेनिफिट्स किस तरह की हुई, कैसे ट्रेड बेनिफिट्स हो रहा था WTO को। अब WTO आया है तो बेनिफिट्स तो पता होने चाहिए किस तरह के बेनिफिट्स हो रहे थे। तो डेवलप्ड कंट्रीज को क्या हुआ, developed countries agreed to include trade in agriculture and textile under WTO with some exceptions. कुछ, कुछ एक्सेप्शंस के साथ डेवलप्ड कंट्रीज अग्री हुई एग्रीकल्चर एंड टेक्सटाइल के साथ डील करने के लिए। मतलब क्या है इसका? मतलब देखो डेवलपिंग कंट्रीज में होता क्या है, ये जो डेवलप्ड डेवलपिंग कंट्रीज होती हैं, जैसे अपना इंडिया ही ले लो, तो हम मोस्टली किसमें, अ, ट्रेडिंग कर सकते हैं, तो हमारा एग्रीकल्चर या फिर टेक्सटाइल में ज़्यादातर हम कर सकते हैं ट्रेडिंग। क्यों? क्योंकि इसमें ना बहुत ज़्यादा, अ, हाई क्वालिटी के मशीनरी या कैपिटल गुड्स बहुत ज़्यादा वैसे नहीं चाहिए होते हैं, है ना। तो डेवलपिंग कंट्रीज़ ना मोस्टली एग्रीकल्चर एंड टेक्सटाइल के साथ ही डील करती थी। तो डेवलप्ड कंट्रीज़ को बोला गया कि आप लोग एग्रीकल्चर एंड टेक्सटाइल के साथ डील करो ज़्यादा से ज़्यादा और उसमें रेस्ट्रिक्ट, उसको रेस्ट्रिक्शन फ्री रखो। किसको बोला गया? डेवलप्ड कंट्रीज़ को बोला गया, और वो रेडी भी हो गए इस चीज़ के लिए। और डेवलपिंग कंट्रीज़ को क्या बोला गया, इनको क्या बेनिफिट हुआ, कि इनके पास services and intellectual property rights in आ रहे थे। मतलब जो डेवलप्ड कंट्रीज थी वो सर्विसेज अच्छी प्रोवाइड करती है, उनके पास आईपीआर होते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स होते हैं अच्छे से, है ना। तो इन डेवलपिंग कंट्रीज उसको अलाउ कर रही थी कि हाँ ठीक है, आप आओ हमारे यहाँ पर आकर के ये सारे, अ, सर्विसेज प्रोवाइड करो, I P R, I P R दो। अब ये सारी I P R, intellectual property rights, ये सब आप देखो, मैं बार-बार बोल रही हूँ, आप प्री-, प्रीवियस वीडियोस भी देखो, आपको ये सारे कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। ओके, नाउ अब हेड वही आपका रॉबर्ट एजेवेडो, ये आपका डायरेक्टर जनरल है, हेड है किसका, WTO का, है ना। नाउ अब हम देखते हैं GATT एंड, एंड WTO में डिफरेंसेस क्या हैं। WTO कर लिया हमने, कंप्लीट हो गया हमारा, GATT भी हो गया कंप्लीट। अब डिफरेंसेस देखेंगे तो GATT वाज प्रोविजनल, GATT तो प्रोविजनल था, टेम्पररी बॉडी था, है ना। आईटीओ जब नहीं बन पाया तो जल्दी में फिर हम GATT लेकर आए थे। और WTO क्या है, तो ये एक परमानेंट बॉडी है। Now GATT has contracting parties, GATT में तो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज थे, कॉन्ट्रैक्ट करा था उन्होंने, अग्रीमेंट करा था, बट W T, WTO में मेंबर्स हैं, कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज नहीं है। Now GATT system allows existing domestic legislation to continue even if it violated GATT agreement. GATT system allow करता था किसी भी कंट्री को, अगर वो वायोलेट भी कर रही है ना तब भी वो रह सकती हैं मेंबर कंट्रीज में और वो वर्क करेंगी, क्योंकि इसकी, अ, इसने कोई इन्फोर्समेंट पॉलिसी अच्छी नहीं बना रखी थी, है ना, तो इसलिए ये अलाउ कर देता था। But WTO does not permit this. अगर आप कोई भी कंट्री बदमाशी कर रहा है, अच्छे से नहीं चल रहा, रूल्स को फॉलो नहीं कर रहा, तो WTO उसको और नहीं झेल सकती, ऐसा, ठीक है ना। GATT was less powerful and dispute settlement mechanism was less efficient. GATT की ना डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म भी अच्छी नहीं थी, मतलब ये कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे थे। अगर डिस्प्यूट होता था ना तो इनके पास इन्फोर्समेंट पॉलिसी अच्छी नहीं थी, तो ये कंट्रोल नहीं कर पाते थे, रूल्स एंड रेगुलेशंस अच्छे नहीं थे, तो ये लेस पावरफुल थे। And but WTO is more powerful and dispute settlism settlement mechanism was more sufficient. तो GATT के कंपैरिजन में WTO का मैकेनिज्म अच्छा है, मतलब डिस्प्यूट सेटलमेंट का जो तरीका है वो अच्छा है, इनके रूल्स एंड रेगुलेशंस अच्छे हैं और ये ज़्यादा पावरफुल है। ओके, तो ये था आपका GATT एंड WTO का डिफरेंस।
सो, हमारा GATT and WTO complete हुआ फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो सो दैट वो भी इन फ्री क्लासेस का बेनिफिट ले सके। और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना सो दैट मैं जब भी कोई वीडियो लेकर आऊँ आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशंस मिलते रहें। ओके, बेल आइकन को प्रेस करना और ऑल बटन को भी प्रेस कर देना। नाउ ये देखो, ये है मेरा टेलीग्राम का चैनल। आप टेलीग्राम पे We Learning करके सर्च करो। ओके, यहाँ हम अपना, अ, मैं आपको पेपर वन की क्विजेस प्रोवाइड करवाती हूँ डेली बेसिस पे, और अपना पेपर टू का भी क्विजेस चलता है। जैसे ही हम यूनिट्स कंप्लीट करते जाते हैं, लाइक अभी हमारा international business यूनिट चल रहा है, तो ये हमारा कंप्लीट होता, होता है जो जो टॉपिक्स उसके ऊपर फिर हम एमसीक्यूज़ करते हैं। तो आप मेरी ये चैनल भी ज़रूर से ज्वाइन करना। और फ्रेंड्स, वहाँ मैं आपको PDFs नोट्स भी प्रोवाइड करती हूँ, और चैनल पे जाने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से जा सकते हो, या कमेंट में पिन से पिन कर दूँगी, वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हो। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। That's all for today's class. Thank you. Keep on learning.